हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ कच्चे आलू से बनने वाली बहुत ही टेस्टी कुरकुरा नाश्ता की रेसिपी, जो नाश्ता बाहर से क्रिस्पी होगा और अंदर से सॉफ्ट होगा। तो इसके लिए एक कच्चे आलू को मैंने अच्छे से छिलके उतार कर धोकर पानी में रख दी थी। फिर एक ग्रेटर लेंगे और पानी में ही हम आलू को ग्रेट कर लेंगे। आलू जो है बहुत ही जल्दी चे, कलर चेंज करता है छिलके उतारने के बाद, तो हमें पानी में ग्रेट कर लेना है। उसके बाद ये जो आलू के स्टार्च होते हैं इसको हम अच्छे से धो लेंगे दो से तीन बार, फिर हम धो करके ले लेंगे। तो आलू को मैंने यहाँ पे धो ली है। अब हम आलू में ऊपर से साफ पानी डाल देंगे और इसको साइड में रख देते हैं। तब तक हम एक कढ़ाई को गरम कर लेंगे। गरम कढ़ाई में हम डाल देते हैं छोटे चम्मच से एक चम्मच तेल, cooking ऑयल ले सकते हैं कोई भी। फिर हम इसमें एक चौथाई चम्मच साबुत जीरा को डाल देंगे और जीरा को डालकर हम जीरा को भून लेंगे। साथ में हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं एक चम्मच चिली फ्लेक्स और साथ में एक चम्मच हम इसमें हरा धनिया को ऐड कर देंगे। फिर हम इन तीनों चीज़ों को भून लेंगे एक मिनट के लिए। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देते हैं पानी। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी ली है, एक कप और आधा कप। तो पानी को डाल देंगे और उबलने के लिए छोड़ देंगे। पानी में जैसे ही थोड़ा थोड़ा उबल आने लग जाए हम इसमें स्वाद के हिसाब से नमक को डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। नमक को मिक्स करने के बाद हम पानी को अच्छे से उबलने के लिए छोड़ देंगे। पानी को उबलने के बाद आलू को डाल देंगे। आलू को पानी से निकाल करके अच्छे से निचोड़ कर हम कढ़ाई में डाल देते हैं और कढ़ाई में डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर हम आलू को यहाँ पे पकने के लिए छोड़ देंगे। आलू को हम यहाँ पे सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तक पकाएंगे। फिर करीबन तीन मिनट तक आलू ऐसे उबलने के बाद हम इसमें ऊपर से डाल देते हैं आधा कप सूजी। सूजी सूजी को डाल देंगे और अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स करते रहेंगे और इसको चलाते रहेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रख देंगे और यहाँ पे हम सूजी को इस तरह का डो बनने तक पकाएंगे। फिर जैसे ही डो बनता है हम इसको निकाल देते हैं। और एक प्लेट में मैंने थोड़ा सा तेल को ग्रीस कर दी थी, तो इसी प्लेट में हम सूजी को ट्रांसफ़र कर देते हैं और हम यहाँ पे स्क्वायर शेप में, सॉरी रेक्टेंगल शेप में मैं इसको सेट कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल शेप में इसको सेट कर दी है। अब हम इसको रख देंगे ठंडा होने तक। ये जब ठंडा हो जाएगा तो ये अपने आप ही सेट हो जाएगा। फिर हम इसको बीच में से इस तरह से काट देते हैं। अब इसके एक वाले हिस्से को हम अलग कर देंगे, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। उसके बाद हम इसको थोड़े से इस तरह का शेप दे देते हैं, थोड़ा सा ट्रायंगल वाला शेप दे देंगे। तो दोस्तों आप इसको इस तरह के इस तरह से बनाकर रख सकते हैं, फ्रिज में पूरे एक हफ्ता तक स्टोर कर सकते हैं। और आपको जब भी नाश्ता बनाना हो फटाफट फ्रिज से निकाल के आप इसको फ्राई कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे तेल को पहले से गर्म करी थी, तो तेल गर्म है। अब तेल का जो हीट है वो मीडियम हीट होना चाहिए और गैस की फ्लेम को भी हम तो मीडियम ही रखेंगे। उसके बाद इसको हम डाल देंगे। तो ये जो नाश्ता है हमें इनको दोनों साइड से पलटते हुए फ्राई करेंगे। तो एक से दो से एक साइड से दो से तीन मिनट सिकने के बाद हम दूसरे साइड से पलट देंगे और हम इसको इसी तरह से फ्राई करेंगे। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, आप वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आपके दोस्तों तक, आपकी फैमिली तक मेरी रेसिपी पहुंच सके और मुझे थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके। तो दोस्तों ये जो नाश्ता है इसको हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे और इसको हम निकाल देते हैं। तो दोस्तों ये जो नाश्ता है काफ़ी क्रिस्पी होता है, तो आप इसको बनाकर शाम के चाय के साथ खा सकते हैं। सभी को बहुत ही पसंद आती है। तो ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी होता है और अंदर से सॉफ्ट होता है। तो सेकेंड बैच को भी मैंने सेम तरीके से पका ली है। अब इसको भी निकाल देते हैं और गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।